मोदी सरकार को देश की जनता से कोई लेना देना नहीं है, देश के किसानों से कोई लेना देना नहीं है, देश के मजदूरों से कोई लेना देना नहीं है। बस उनको लेना देना है तो बड़े बड़े कॉरपोरेटों से बड़े बड़े लुटेरों से जो जनता का पैसा लूटते हैं और विदेशों में भाग।
आज आप लोग धरने पे क्यों बैठे हैं?
आज एक तरफ तो बहुत अफसोस की बात है कि आज हम लोग को धरने पर बैठने को मजबूर होना पड़ा है। आज का दिन महात्मा बुद्ध का दिन है, बुद्ध पूर्णिमा का दिन है और महात्मा बुद्ध हम सब के प्रेरणा के स्रोत हैं और ऐसे में आ, हम लोग को बैठना पड़ रहा है। वो मोदी सरकार की कारगुजारियों के कारण हम लोग बैठने को मजबूर हुए हैं। और आ, आ, जो किसानों का आंदोलन देश के अंदर में जो चल रहा है, लगातार छः महीने हो गए, सैकड़ों किसानों ने जान दे दिया है और इस कोरोना महामारी के वक्त में भी मोदी सरकार को यह नहीं सूझा कि यह हमारे कारण से बैठे हैं और इतना बड़ा महामारी फैला हुआ है, लाखों लोग मर रहे हैं, ये किसान पूरे देश की मांगों को लेकर के बैठे हैं, पूरे छोड़िए देश की बात को, अगर देश उनको समझ में नहीं आता है तो देश की बात को हम छोड़ भी दें तो किसानों की बात, किसान बैठे हैं, किसान लड़ रहे हैं, तो उन किसानों की मांगों को पूरा कर लें, कम से कम इस कोरोना फेज़ में, इस कोरोना महामारी के दौर में पूरा कर लें, तो यह भी उनको नहीं सूझा। तो अपने आप में यह जो किसानों का आंदोलन है वो मोदी सरकार के पूरे चरित्र को उजागर कर देता है कि मोदी सरकार को देश की जनता से कोई लेना देना नहीं है, देश के किसानों से कोई लेना देना नहीं है, देश के मजदूरों से कोई लेना देना नहीं है। बस उनको लेना देना है तो बड़े बड़े कॉरपोरेटों से, बड़े बड़े लुटेरों से जो जनता का पैसा लूटते हैं और विदेशों में भाग जाते हैं, उनको भगा देने का काम करते हैं, केवल उन लोगों से इनका लेना देना है। और इसलिए किसानों का आंदोलन आज भी जारी है और उसी किसान आंदोलन ने आज पूरे देश में काला दिन मनाने के रूप में वो याद किया है। चूँकि 26 मई को ही सबसे पहले 2014 में उनकी ताजपोशी हुई थी ये मोदी जी की, और यही 26 मई से किसानों का आंदोलन दिल्ली के बॉर्डर पर पहुंचा था और उस दिन से आंदोलन ये शुरू हुआ था। तो आज का दिन कि मोदी सरकार सत्ता पे काबिज हुए तो काला दिवस के रूप में मनाया जाए कि ये जो सरकार है, मोदी की जो सरकार है, ये पूरी तरह से जन विरोधी सरकार है, हर एक जनता के हित के खिलाफ में है। इसलिए काला दिवस को हम मनाएं, जनता को जागरूक करें, जनता को गोलबंद करें और जनता को आगाह होने के लिए चेतावनी दें कि इस सरकार के खिलाफ में लड़ना शुरू करो, सड़कों पर उतरना शुरू करो, बोलना शुरू करो। जब तक बोलोगे नहीं, जब तक लड़ोगे नहीं और इस सरकार को बदलने का, ऐसी सरकारों को मिट्टी में मिलाने का हम काम नहीं करेंगे, तब तक जनता का अब चैन नहीं है, देश का हित अब नहीं है। इसलिए संघर्ष जरूरी है, लड़ाई जरूरी है और उसी के तहत आज हम लोग काला दिवस मना रहे हैं। और सवाल केवल किसानों का ही नहीं है, किसानों के साथ साथ मजदूरों का को भी देखिए। मजदूरों के लिए इनके बयालीस कानून हुआ करते थे, चौवालीस कानून, चौवालीस कानूनों को उनको चार कोड में बदल दिया गया। चौवालीस कानूनों को खत्म करके चार कोड में बदल दिया गया। और ये सब कार्रवाइयाँ उस समय होती हैं जब लॉकडाउन लगा हुआ होता है। लॉकडाउन में कोई कुछ कर नहीं सकता है, सड़कों पे नहीं उतर सकता है, विरोध नहीं कर सकता है, हर कुछ बंद होता है। वैसे दौर में पूरे मजदूर हितों को दरकिनार करके, खत्म करके चार कोड में बदल दिया गया। अपने आप में यह भी फासिस्टिक कार्रवाई थी। और यहाँ पर आज के दिन में देश के मजदूर और किसान एक हैं और दोनों सवालों को लेकर के लड़ रहे हैं, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और दोनों का है सवाल कि जो भी ये संशोधन और बदलाव हुए हैं इन कानूनों में, उन कानूनों को रद्द किया जाए और मजदूर किसानों के हितों के साथ में खिलवाड़ देश की जनता नहीं सहेगा। इसीलिए आज काला दिवस मनाया जा रहा है।